नमस्कार दोस्तों, मैं रवि आपका स्वागत करता हूं अपने चैनल Ravi Tech Studio पे। जो भी दोस्त नए हैं please do subscribe to this channel and don't forget to press the bell icon. और जो दोस्त पहले से जुड़े हुए हैं please do forward this video to the maximum number of Facebook groups. तो मेरे पास कई सारे कमेंट्स आए और कई सारे व्हाट्सएप ग्रुप आए कि आप इतने अच्छे catchy thumbnails कैसे बनाते हैं और ऐसे कौन सा ऐप है जिसे जिससे हम ऐसे अट्रैक्टिव थंबनेल बना सकते हैं। तो दोस्तों आज का वीडियो मैं आपके लिए लेके आया हूं कि कि क्या-क्या ऐप्स अवेलेबल हैं जिनका यूज करके हम ये catchy thumbnails बना सकते हैं यूट्यूब के लिए, और इसको बनाने के लिए क्या-क्या स्टेप्स हमको लेने पड़ेंगे वो सारे मैं आपको दिखाऊंगा। तो, तो दोस्तों चलते हैं अपने मोबाइल स्क्रीन पे। तो दोस्तों इसके लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले आपको जाना पड़ेगा गूगल प्ले स्टोर पे। तो जब आप गूगल प्ले स्टोर पे जाओगे तो वहाँ आपको सर्च करना है कि आ, ऐसे कौन-कौन से ऐप हैं जिन्हें हम यूज़ कर सकते हैं यूट्यूब थंबनेल के लिए। तो आप जस्ट टाइप कीजिए YouTube thumbnail ऐप। जैसे ही आप टाइप करोगे बहुत सारे ऑप्शंस आपको आ जाएंगे, कैनवा आ जाएगा, इसके अलावा रेडीमेड थंबनेल भी हैं, पर जो मैं ऐप यूज करता हूँ उसका नाम है पिक्सल लैब, जो कि बहुत ज़्यादा फेमस है, बहुत सारे यूट्यूबर उसको यूज़ करते हैं। तो यह है पिक्सल लैब। तो इस पिक्सल लैब को आप इंस्टॉल कर सकते हो अपने मोबाइल में। हाँ, हार्डली ये twenty seven M B size का है। इसकी खासियत यह है कि बहुत सारे टेम्पलेट हैं, बहुत सारा मॉडिफिकेशन आप कर सकते हो थंबनेल के साथ में। तो दोस्तों ये ऑलरेडी मेरे मोबाइल में इंस्टॉल्ड है, आप इसको इंस्टॉल कर सकते हैं। तो चलते हैं ऐप पर। तो अब मैं ऐप खोलता हूँ पिक्सल लैब। तो आ, जस्ट हम जाते हैं पिक्सल लैब। तो ये पिक्सल लैब है। पिक्सल लैब जब ओपन करेंगे तो ये ऐसे ओपन होगा। ऑलरेडी यहाँ पे मेरा एक थंबनेल बना हुआ है जो कि मुझे नहीं चाहिए, मैं दोबारा बनाता हूँ इस थंबनेल को, इसको मैं डिलीट करूँगा, कैंसिल, ओके बैक जाओ, okay again you open it. जब ओपन करोगे तो इंटरफेस ऐसे करके खुलेगा। तो यहाँ पे आप देखोगे बाय डिफ़ॉल्ट बहुत सारे you know templates available हैं। या तो आप ये रेडीमेड टेम्पलेट्स यूज कर सकते हो। अगर ये रेडीमेड टेम्पलेट्स यूज नहीं करना है तो आप एक काम कर सकते हो, ये जो, जो तीसरे नंबर पे बटन है ये वाला, इस पर क्लिक करो। <coughs> इस पर क्लिक करते ही यहाँ पे आपके लिए ऑप्शन रहेगा, आप कोई इमेज you know यहाँ पे इंपोर्ट कर सकते हो। जैसे फॉर एग्जांपल मैं कोई इमेज इसमें लेना चाहता हूँ तो मैं इंपोर्ट ऑप्शन में जाऊँगा, सेकंड ऑप्शन उस पर क्लिक करूँगा। तो जैसे मैं क्लिक करूँगा ये इमेज के लिए मांगेगा। तो मैं कोई भी लाइट कलर का इमेज इसमें से ले सकता हूँ। <laughs> तो मैं देखता हूँ कोई लाइट इमेज हो हमारे पास में जिसे हम यूज़ कर सकें। तो इसमें सबसे जो लाइट इमेज है जो आ, हम इजीली you know किसी भी थंबनेल में चला सकते हैं, तो हम ये वाला इमेज मैंने सेलेक्ट कर लिया। अब जब इमेज आ गया तो आपको देखना है साइज़ हमेशा आपको सिक्सटीन इज टू नाइन रखना है। अगर यहाँ नहीं साइज़ आपको चेंज करना है, बाद में भी इसको चेंज कर सकते हैं। तो आप एज इट इज़ इसको <coughs> इंपोर्ट करने के बाद राइट पे क्लिक कीजिए। जैसे क्लिक करोगे ये इमेज यहाँ पे आ जाएगी। अब यहाँ पे आप चेंज कर सकते हो। यहाँ पे आपको क्या करना है, ये थ्री डॉट्स दिख रहे हैं उस पर क्लिक करो और यहाँ जाओ <coughs> इमेज साइज़ में। इस इमेज साइज़ में आप you know select कर सकते हो। ये ड्रॉप डाउन लिस्ट है, इसमें यूट्यूब थंबनेल करके ऑप्शन है, इसको क्लिक कीजिए। इसको जैसे ही क्लिक करोगे तो इसका साइज़ आ जाएगा twelve eighty cross seven twenty. So twelve eighty का विड्थ एंड सेवन ट्वेंटी का हाइट, ये स्टैंडर्ड साइज़ है और सिक्सटीन इज टू नाइन जो एस्पेक्ट रेशियो है YouTube thumbnail का। अब इसको ओके कर दो। जब ओके कर दिया तो <clears throat> अब इस इमेज को आप एडजस्ट कर सकते हो, बढ़ा सकते हो, घटा सकते हो और इस इसमें एग्जैक्टली फिट कर दो। तो ऐसे करके आपने फिट कर लिया, इमेज आपकी हो गई फिट। अब आ, क्या कर सकते हो, अगर आपको क्रॉप करना है क्रॉप कर सकते हो, कॉपी करना है कॉपी कर सकते हो, बहुत सारे इसमें ऑप्शन हैं। You know texture change कर सकते हो। अगर टेक्सचर चेंज करोगे बैकग्राउंड इसमें जैसे कोई टेक्सचर है नहीं तो नहीं कर सकते। अगर कोई सिंपल इमेज है तो उसका टेक्सचर चेंज कर सकते हैं। बैक गए, कलर फिल्टर कर सकते हो। अगर कोई कलर इसमें से आपको निकालना है, जैसे ह्यू, ह्यू का मतलब है ये थोड़ा you know brightness इसकी कम हो जाएगी, इसमें और कोई कलर आ जाएंगे, तो ऐसा करके ह्यूज, ह्यू एंड ऑल का यूज कर सकते हैं, ठीक है। और ये सेचुरेशन लाना है इसमें तो सेचुरेशन भी बढ़ा सकते हैं, घटा सकते हैं, ठीक है, इससे एडजस्ट हो जाएगा। ब्राइटनेस बढ़ानी घटानी है इससे कर सकते हो आप ब्राइटनेस का। तो इसमें बहुत सारे ऑप्शन हैं आपके लिए। तो मैं पहले वाला बाई डिफ़ॉल्ट सेटिंग कर देता हूँ, बाद में जब हम थंबनेल बना के तैयार हो जाएंगे उसके बाद देखेंगे कौन सा कलर हमारे लिए सबसे बेस्ट है, और कॉन्ट्रास्ट भी बढ़ा सकते हो। तो ये सही कई सारे ऑप्शंस हैं। स्ट्रोक कर सकते हो, अगर उसे यहाँ पे लिखा हुआ है वो बोल्ड हो जाएगा। इरेज कर सकते हो, और कुछ और क्लिप आर्ट करना है इस पर कर सकते हो, कलर को इरेज कर सकते हो, राइट, बहुत सारे ऑप्शन हैं। तो ये तो आ गया आपका बैकग्राउंड। अब क्या है कि लेट्स सपोज इसमें हमें अपनी एक पिक्चर लगानी है जो कि हमारी पीएनजी फाइल जो हम ऑलरेडी पहले से क्रिएट किया करके रखे हुए होंगे। तो अगर पिक्चर आपको इसमें इंपोर्ट करनी है तो ये प्लस का निशान है you know top left corner पे, उस पर क्लिक कीजिए और वहाँ से फ्रॉम गैलरी।
गैलरी में जैसे कि मैंने सारी जो पीएनजी फाइल हैं वो पी एक्स पिक्सल लैब में ही स्टोर कर की रखी हैं, तो मैं फाइल मैनेजर से जाऊंगा और पिक्सल लैब फोल्डर से अपनी इमेज यहाँ पे इंपोर्ट कर लूँगा। तो ये है पिक्सल लैब। पिक्सल लैब में ऑलरेडी मैंने PNG files, PNC, you know, PNG images बना के रखी हुई हैं। मैं कोई भी पीएनजी इमेज वहाँ से यहाँ पे इंपोर्ट कर रहा हूँ। तो जैसे मेरे को आ, लगा कि मैं ये वाली यूज़ करने वाला हूँ, फॉर एग्जांपल ये यूज़ करता हूँ, ले लिया मैंने ये इमेज, इमेज यहाँ आ जाएगा। आप इसको क्रॉप कर सकते हो, तो जितना भी साइज़ आपको रखना है उतना साइज़ आप रखिए क्रॉप करके। तो जैसे मेरे को ये एडजस्ट करके केवल इतना रखना है और इसको थोड़ा सा क्रॉप करता हूँ, यहाँ पे मैंने ऐसे क्रॉप कर लिया। <coughs> अब इसको ओके कर दो, तो ये इमेज यहाँ पे आ गई। अब इमेज को मैं थोड़ा सा एडजस्ट करके यहाँ पे ऐसे प्लेस कर दूँगा। अब ये इमेज यहाँ पे आ चुकी है, देखो आप क्लियर दिख रहा है, यहाँ इमेज आ गई है। अब मेरे को यहाँ पे टेक्स्ट ऐड करना है। <coughs> फॉर एग्जांपल इसको थोड़ा सा और बैक ले जाके मैं ऐसे ऐसे सेट कर देता हूँ यहाँ। अब मैं यहाँ पे you know text जोड़ूंगा यहाँ पे इस एरिया में। तो अब टेक्स्ट के लिए आपको ये जो लिखा है उस पर क्लिक करो और ऐड टेक्स्ट प्लस का बटन है उस पर क्लिक करो और ये आ गया आपका टेक्स्ट का ऑप्शन। तो इसको यहाँ रख लो और इस पर ही डबल क्लिक करके टेक्स्ट लिख सकते हो। यहाँ पे लिखो कैची YouTube Thumbnail Kaise Banayen। अब आपको ना लैंग्वेज चेंज करनी है तो ये थंबनेल का कंप्लीट करके थोड़ा स्पेस देने के बाद यहाँ पे जाइए और लैंग्वेज चेंज कर दीजिए हिंदी में। थंबनेल कैसे बनाएं, अब यहाँ पे टाइप कर दो कैसे बनाएं। तो यहाँ पे हमने ये टाइप कर दिया। तो ये हमें कंटिन्यूस लिखना है तो उसी के साथ में ऐड करना है बनाएं। अब इसके ऊपर ए का वर्ड लगाना है। इनिशियली ये ऐसे मिस्टेक हो सकता है, इसके ऊपर ये लगाओ और क्वेश्चन मार्क लगा दो डबल। तो ये आपने लिख दिया कैची YouTube Thumbnail Kaise Banayen, क्लिक ओके। जैसे ही आप क्लिक करोगे तो ये सब लिख के यहाँ आ जाएगा। देखो बहुत लाइट है, हमको क्लियर नहीं दिख रहा है, तो हम इसकी क्या करेंगे, कलर को चेंज करेंगे। तो इस कलर के लिए हमको यहाँ जाना पड़ेगा। आ, तो यहाँ टेक्स्ट का साइज़ है, साइज़ आप घटा बढ़ा सकते हो, बड़ा कर सकते हो, छोटा कर सकते हो। मैं केवल इतना ही रखूँगा क्योंकि इतना काफ़ी है। और इसको थोड़ा एडजस्ट कर देता हूँ यहाँ पे। अब क्या करना है हमको, टेक्स्ट कलर में जाना, ये है कलर ऑप्शन। तो कोई भी कलर आप ले सकते हो, रेड कलर है तो ये हो गया कैची YouTube Thumbnail Kaise Banayen, या तो ये कलर ले सकते हो, या फिर आप क्या कर सकते हो पिंक कलर ले सकते हो। पिंक कलर थोड़ा ज़्यादा कैची लगेगा। और इसके अलावा और भी हैं कई सारे अट्रैक्टिव कलर हैं। ब्लू कलर रख सकते हो, ब्लू नहीं तो ग्रीन रख सकते हो, आ, या फिर येलो रख सकते हो, येलो के पीछे ब्लैक बैकग्राउंड लगा सकते हो, या फिर सेफ्रॉन कलर। तो यहाँ बहुत सारे कलर के ऑप्शन हैं आपके सामने, या आप ब्लैक ही रख सकते हो फॉर एग्जांपल।
तो जैसे ब्लैक ही रख लिए, आ, तो ब्लैक एकदम रख लिए और ओके कर दिए। अब क्या करना है आपको, आ, आप अगर इधर जाओगे तो आप बोल्ड कर सकते हो इसको, तो बोल्ड कर दीजिए इसको, बोल्ड हो गया। ओके, सो ये बोल्ड हो जाएगा। अब बोल्ड कर दिए, कलर अभी उसने लिया नहीं है तो कलर को पहले यहाँ पे सही तरह से आप सेट कीजिए। तो कलर आपका ब्लैक कलर हमको लेना है, ब्लैक कलर हम रख दिया, गिव ओके। अभी थोड़ा इसको एडजस्ट कीजिए, ऐसे बढ़ा दीजिए, थोड़ा दो लाइन में आ जाएगा। कैची YouTube Thumbnail Kaise Banayen ये लिख के आ गया। अब क्या करना है आपको, लेट सपोज आप उसको फॉन्ट चेंज करना है, बहुत सारे फॉन्ट्स हैं आपके पास में, आप यहाँ से देख देख के कर सकते हो। ये ऐसा दिखेगा, राइट। अगर आप ऐसे लिखोगे तो ये catchy thumbnail कैसे बनाएं, और थोड़ा जाना है चंक फायर, ये ऐसा दिखेगा। तो बेटर आप इसमें से अपनी you know expectations के अकॉर्डिंग आप इसमें थंबनेल बना सकते हो, राइट। अट्रैक्टिव कैची जो भी आपको दिखे, जैसा भी आपको अच्छा लगे, जैसे ये है थोड़ा ऐसा लगेगा, राइट। मैं ज़्यादातर जो यूज करता हूँ वो रेगुलर यूज करता हूँ, ऐसा इधर अब्रिल फैट फेस रेगुलर, या फिर यूज़ करता हूँ एरियल। एरियल थोड़ा सा ज़्यादा थिन हो जाता है, तो ये ब्लॉगर यूज किया जा सकता है, ब्लॉगर नहीं तो अमरनाथ बोल्ड रखो, ये ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो गिव ओके, तो ये अपना ऐसे लिख के आ गया। अब, अब जैसे और ऑप्शन है इसमें, बैकग्राउंड भी इसका चेंज कर सकते हो, जैसे ब्लैक लिखा है पीछे वाइट भी लगा सकते हो, या फिर आप ऐसा ही ट्रांसपेरेंट रखो तो ये थोड़ा अच्छा नहीं दिख रहा है, तो इससे बेटर है कि इसके पीछे बैकग्राउंड आप चेंज कर दो। तो बैकग्राउंड के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ बैकग्राउंड में जाओ, बैकग्राउंड इनेबल कर दो। अब बैकग्राउंड कलर आप वाइट रख सकते हो, वाइट नहीं रखना है तो ग्रीन रख सकते हो, और राइट ग्रीन नहीं है तो और कोई लाइट कलर आप देख लो यहाँ पे ऐसे मिला के, मतलब, या फिर उसी से मैचिंग का स्काई ब्लू भी रख सकते हो, ये ऐसा दिखेगा, या फिर ब्लू रख दो, राइट। नहीं तो लाइट, लाइट ग्रीन रखिए तो ज़्यादा और अट्रैक्टिव दिखेगा, और नहीं तो थोड़ा शैडो में लेके आइए, तो ऐसा कलर लेके आइए, राइट। बहुत सारे ऑप्शन हैं आपके पास में, या सिंपल वाइट रख सकते हो, ऐसा बना सकते हो, तो डिपेंड करेगा आप कैसा लगाना है। तो मैंने जैसे अभी ये सेट कर दिया। अभी क्या है, ये वर्ड थोड़े से उठे हुए नहीं दिख रहे, उभरे हुए नहीं दिख रहे, तो उसके लिए आपको क्या करना है, देखो आप स्पेसिंग भी चेंज कर सकते हो। यहाँ देखो रिलेटिव स्पेसिंग अगर आपको इनकी बढ़ानी है, एक दूसरे से दूर करना है तो ऐसे करके कर सकते हो, पर वो रिक्वायर्ड नहीं है, इतना काफ़ी है। अब क्या करना है, इसमें स्ट्रोक लगा दो। स्ट्रोक लगाओगे तो ये वर्ड ना एकदम से उभरे हुए दिखेंगे। तो स्ट्रोक लगाया तो थोड़ा देखो ऐसा दिख रहा है, मतलब थोड़ा ये उभरे हुए आपको दिख रहे हैं। पर अब देखो थोड़ा सा ये क्या है ना, इसका साइज़ बढ़ाना पड़ेगा, या स्पेसिंग आप बढ़ा दो तो उससे ये इश्यू सॉल्व हो जाएगा कि ये थोड़ा सा you know एक दूसरे से मिले हुए दिख रहे थे, अब थोड़ा सा डिफरेंट दिख रहा है।
ठीक है, catchy thumbnail YouTube thumbnail Kaise Banayen, अब थोड़ा अच्छा दिख रहा है। अगर ऐसा ही रखना चाहते हो तो ऐसे ही रखो, टेक्स्ट का साइज़ थोड़ा सा बढ़ा दो तो इससे ये जो टेम्परेरी प्रॉब्लम आ रही है वो एडजस्ट हो जाएगी। ठीक है, तो इसको अगर आप ऐसे एडजस्ट करके रख दो और थोड़ा फ़ोटो को थोड़ा सा एडजस्ट करोगे तो ये सारा उससे एडजस्ट हो जाएगा। तो अभी क्या है ना, टेक्स्ट साइज़ को थोड़ा सा ऊपर नीचे करके एडजस्ट करके ऐसे फिट कर किया जा सकता है। तो ये हो गया कैची YouTube Thumbnail Kaise Banayen. अभी क्या है ना, ब्लैक कलर थोड़ा सा you know अजीब लग रहा है, तो हम क्या करेंगे, आ, थोड़ा सा इसको चेंज करेंगे। <clears throat> तो इसको थोड़ा और कोई कलर रख दो, रेड कलर रख दो, थोड़ा सा अच्छा दिखेगा, या फिर पिंक कलर रख दो। ये हो गया। अब इसमें एक ऑप्शन और है पैडिंग। जैसे आप ये अक्षर एकदम स्ट्रेट नहीं रखने हैं, एक लाइन में ऊपर से नीचे की तरफ करना है, तो ये पैडिंग, लेफ्ट पैडिंग कर सकते हो, राइट पैडिंग कर सकते हो, ऐसा कर सकते हो। ठीक है, या बीचों बीच में रख सकते हो। ऐसे ही राइट पैडिंग करोगे तो राइट पैडिंग हो जाएगी, ऐसे पूरा आ जाएगा, एक ही उसमें आ जाएगा कंप्लीट। ऐसे एडजस्ट कर सकते हो। ठीक है, तो इससे ऊपर नीचे आप इसको कर सकते हो। अब रही बात, इसमें और भी ऑप्शन है कई सारे। इन अक्षरों को आप रोटेट कर सकते हो, कितना रोटेट करना है, जीरो डिग्री, राइट, नाइन्टी डिग्री, ऐसे करके घुमा सकते हो। मोस्टली हम इसको जीरो डिग्री पे ही रखते हैं, ये जीरो डिग्री हो गया। तो इसके अलावा इन अक्षर को आप ऐसे लिखना है सर्कल में, तो सर्कल का भी ऑप्शन है आपके पास में। स्ट्रोक आपने लगा दिया। अब एक चीज़ और आपको दिखाना चाहूँगा कि इसमें थ्री डी ऑप्शन भी है, आप इन अक्षरों को थ्री डी भी बना सकते हो ऐसे ऐसे, और आप इसको थोड़ा सा डेप्थ इसकी बढ़ा दो तो ये ऐसे लगने लगेंगे। कैची YouTube Thumbnail Kaise Banayen, तो ये ऐसा दिखेगा। आप इसको रोटेट कर सकते हो थोड़ा सा, डार्कनेस थोड़ी सी एडजस्ट कर दो इसकी, और उसके बाद में इसको रोटेट कर सकते हो। देखो ऐसे ऐसे ये घुमा सकते हो आप इसको। राइट, जीरो पर रखना है तो जीरो भी रख सकते हो, और ऐसे ही वाई एक्सिस के अकॉर्डिंग करना है तो ये ऐसे और ऐसे भी जा सकता है। कैसे बनाए, ठीक है, जेड पे घुमाना है तो ऐसे भी घूम सकता है। तो ये सारे कई सारे ऑप्शंस हैं जिनसे आप इसको एडजस्ट कर सकते हो, पर हमको ये नहीं चाहिए तो उसको कैंसिल कर दीजिए, क्योंकि ये ऐसा ही अच्छा लग रहा है। तो ये आपने रख, रख दिया कैची YouTube Thumbnail Kaise Banayen, तो ये वर्ड का तो हो गया। अब क्या है कि आप अगर अपना चैनल नेम ऐड करना चाहते हो तो एक बार और टेक्स्ट ऐड कर दीजिए और उस पर डबल क्लिक करके अपने चैनल का नाम यहाँ डाल सकते हो। तो जैसे मैं इंग्लिश में इसको चेंज करके अपने चैनल का नाम डाल रहा हूँ यहाँ पे, Ravi Tech Studio, तो ये डाल दिया। आप इसको यहाँ रख लो या फिर आप टॉप पे रख दो, जहाँ भी आप रखना चाहो। मैं ज़्यादातर यहाँ पर रख देता हूँ, जब मैं यहाँ बड़े अच्छा लिख रहा हूँ तो मैं यहाँ लिख रख देता हूँ। और इसका भी कलर आप चेंज कर दो, थोड़ा सा रेड या पिंक कुछ भी थोड़ा अट्रैक्टिव लगे। जैसे कि मैं इसमें रख देता हूँ फॉर एग्जांपल पिंक, पिंक रख दिया। अब मेरे को थोड़ा बैकग्राउंड चेंज करना पड़ेगा क्योंकि ये दिख नहीं रहा है मेरे को। तो बैकग्राउंड मैं रखता हूँ, बहुत ही सिंपल बैकग्राउंड रखूँगा इसमें। इधर ये रख सकता हूँ, राइट, और नहीं तो वाइट ही रखो, वाइट सबसे बेस्ट है। और स्ट्रोक लगा दो, स्ट्रोक ज़रूरी है क्योंकि उससे थोड़ा सा अच्छा ठीक ठाक दिखने लगते हैं। तो अब ये तो मेरे चैनल का नाम आ गया, तो मैं चैनल का नाम यहाँ रख दिया, कैची YouTube Thumbnail Kaise Banaye. अब क्या है कि देखो सारी चीज़ हो गई है। अब प्रॉब्लम क्या आ रही है, लेट्स सपोज आपका ये बैकग्राउंड जो आपके ये फ़ोटोज़ वगैरह दिख रहे हैं उनका थोड़ा कलर आपको you know change करना है, तो आप फिर से इधर जाओ, राइट, यहाँ पे आप पे ऑप्शन था जिससे आप इसमें कलरिंग चेंज कर सकते हो, राइट, रिलेटिव पोजीशन था। यहाँ पे देखो पीछे का बैकग्राउंड ट्रांसफ़र कर सकते हो, कलर चेंज कर सकते हो बैकग्राउंड का। देखो पहले ऐसा था, अब ये ऐसा हो गया। इसमें और चेंज कर सकते हो कुछ भी, ये ये हो गया। और कलर है तो इधर जाइए आप, कोई इमेज ऐड करनी है तो इमेज और इमेज का साइज आप यहाँ से बढ़ा सकते हो। बैकग्राउंड you know transparent कर सकते हो, यहाँ पे नहीं होगा ये अभी क्योंकि ये हमारा you know अलग से इंपोर्ट किया हुआ चीज़ था। तो अब इस बीच वाले जो ट्रिप तीसरे नंबर पे है उसमें जाओ, वहाँ से जाने के बाद में रिलेटिव साइजेस बढ़ा सकते हो एक दूसरे का। देखो इससे क्या फ़र्क पड़ेगा, ये देखो एक दूसरे का सब पीछे जो बैकग्राउंड है उसके कंपैरिजन में साइज़ आगे पीछे हो जाएगा, ठीक है। पर हमको करना नहीं है, हमको फुल साइज़ रखना है, इसका पूरा साइज़ रखिए और यहाँ पे सेट कर दीजिए, तो ये सेट हो गया। इसके अलावा आप कलर है, कलर इसका कुछ भी चेंज कर सकते हो। बैकग्राउंड कलर अगर जब सारा बैकग्राउंड भी हट जाएगा उसका कोई भी कलर वहाँ पे सेट कर दो, आप ब्लू डाल सकते हो। देखो थोड़ा कैची लग रहा है, राइट, ऐसे रख सकते हो। कोई और कलर इसमें बीच में ला सकते हो, राइट, कोई भी यहाँ पे आप कलर चेंज कर सकते हो, ऐसे बना सकते हो। कई सारे आप पे ऑप्शन हैं जिनसे थोड़ा इसको और ज़्यादा अट्रैक्टिव आप बना सकते हो।
तो ये उस कंडीशन में आपका पीछे का बैकग्राउंड पूरा चला गया, जो भी आपने वहाँ पे किया था वो सारा बैकग्राउंड चला गया। अगर इसको नहीं रखना है तो इस कलर ऑप्शन को बंद कर दो, फिर से वहीं आ गए आप, ठीक है। तो ये कलर का हो गया और पीछे का ओपेसिटी स्ट्रोक है, स्ट्रोक यहाँ पे काम नहीं करेगा क्योंकि देखो वो सारी चीज़ें आपने पहले ही लिख दी हैं। तो ये स्ट्रोक हमारा टेक्स्ट वाला था। इरेजर है, राइट, कलर इरेज कर सकते हो, कोई भी कलर आपको इसमें से निकालना है इसको इरेज कर सकते हो, राइट। कोई भी पीछे का बैकग्राउंड कलर इरेज हो जाएगा, राइट, वो हमें इसमें ज़रूरत नहीं है। रोटेट कर सकते हो पिक्चर को, पिक्चर रोटेट हो जाएगी, एम्बोज हो जाएगी, बहुत सारे ऑप्शन हैं इसमें। तो ये टेक्स्ट तो अपना पूरा हो गया, टेक्स्ट आपने देख लिया और ये सारा मैंने आपको फंक्शन दिखा दिया। ये आपका थंबनेल बनके पूरी तरह से तैयार हो चुका है, राइट। बैकग्राउंड मैंने कहा अगर आपको ये पिक्चर का बैकग्राउंड नहीं रखना है, कोई और बैकग्राउंड इसमें ऐड कर सकते हो। तो इस तरह से आप इस you know app के साथ you know इस इमेज को बहुत अच्छा बना सकते हो। तो ये कलर कलर आप ये अच्छा ना लग रहा हो तो बैकग्राउंड कलर आप इसका चेंज कर सकते हो। तो ये हुआ। अब ये सब करने के बाद आपको लगता है कि अब ये हमारा थंबनेल बनके तैयार हो गया है, तो अब इसको सेव कर लिया जाए। सेव करोगे तो सेव एज करके हमेशा अल्ट्रा में सेव करना है इसको, ये ultra and save to gallery. तो इस तरह से आपकी ये थंबनेल आपकी गैलरी में सेव हो जाएगा। सेविंग में थोड़ा टाइम लेगा, रेंडरिंग करेगा, फिर उसके बाद ये सेव होगा। अब ये आपका इमेज हो गया सेव। अब ये एडवर्टाइजमेंट इसमें आया है क्योंकि ये मैं फ्री वर्जन यूज कर रहा हूँ इस पिक्सल लैब का, आप इसका पेड वर्जन भी ले सकते हो। तो दोस्तों आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको इसमें कोई डाउट हो तो feel free to write in the comment section. मिलता हूँ अगले वीडियो में एक नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय भारत, वंदे मातरम।